तो वही रुक करेंगे अगली बड़ी खबर की बिहार से बड़ी खबर बिहार के भागलपूर के नौगचिया में हाइवे पर गयास सिलिंडर से भरे ट्रक में आग लगी इसके बाद एक एकर सिलिंडर में विस्पोर्ट होने लगा लगातार धमाके होने से मौके पर अफरा बिहार के भागलपूर से खबर आपको बता रहे हैं गयास सिलिंडर से भरे ट्रक में विस्पोर्ट धमाकों से दहल गया पूरा हाइवे किसी के हाथाथ होने के सुच्छना फलाल नहीं है हासे में जानमाल का भी रिफसान नहीं हुआ है हाइवे पर दोनों तरफ गाड़ि स्पोर्ट बिहार के भागलपूर के नौग अच्छिया में हाइवे पर ग्यास सिलिंडर से भरे ट्रक में आग लगी और इसकी बाद एक एक करके सिलिंडर में में स्पोर्ट होने लगा लगाता धमाकी होने से मौके पर अफ्रा तफ्री मची हालांकि गनिमत ये रहेगी हाथसा आबादिक शित्र से दूर हुआ था इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं और चूकि हाथसा काफी दूर हुआ था आबादिक शित्र से इसलिए जानमाल को भी नुकसान नहीं हुआ है वहीं पुलिस ने हाइवे पर दोनों तरफ से गाड़ियों को रोका जानकारी के मताबिक ये घटना मंगलवार देराथ हाई बज़े एनेच 31 की है हाथसे में फदाल किसी के हाथासमने की ख़बार नहीं है